स्वागत है आप सभी का ApeX Exam YouTube channel पर। बात करेंगे आज हम UP Scholarship के बारे में, जिन छात्रों की अभी तक scholarship नहीं आई है उनके लिए, और जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं उनकी scholarship में यदि कोई भी गलती यानी कि कोई भी त्रुटि हो गई है तो उसका पूरा जो सॉल्यूशन है वो वेबसाइट पर उपलब्ध कर दिया गया है। तो बात करेंगे सबसे पहले ऑफिशियल नोटिस के बारे में, ये कब से कब तक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि जो एस सी एस टी का जो मतलब रिवाइज कैलेंडर था UP Scholarship के लिए, उसमें देख सकते हैं आप जनपदीय समिति द्वारा शुद्ध डेटा लॉक करना, यानी कि आपको पूरी तरह से scholarship है जो भेज दिया गया है वो कब तक, 26 अप्रैल से पहले पहले आपकी scholarship आपके खाते में आ, भेज दी गई होगी, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे लोग रह गए होंगे जिनके खाते में अभी तक scholarship आई नहीं है, क्योंकि उनके कुछ ना कुछ फॉर्म में गलती हो गई है या कोई भी नंबर गलत चढ़ गए हैं या कुछ भी और खाते में आधार सीडिंग नहीं है, इस वजह से उनकी scholarship जो है वह रुक गई है। तो ऐसे लोगों के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, त्रुटिपूर्ण आवेदन को छात्रों के स्तर से सही करना, छात्र छात्रा द्वारा किए गए ऑनलाइन आवेदन में हुई त्रुटियों को छात्र के लॉगिन में प्रदर्शित किया जाना तथा छात्र द्वारा त्रुटियों को ठीक किया जाने की जो डेट है वो है 26 अप्रैल 2024 से 3 मई 2024। यानी कि अगर आप आज से ही मतलब ये जो ऑफिशियल मतलब नोटिस है उसमें जो डेट है यानी कि आपकी जो वेबसाइट है वो 26 अप्रैल से ही यानी कि खोल दी गई है करेक्शन की डेट। और यदि आप हाँ मतलब फिर भी गलत है तो आप 3 मई तक आप अपनी scholarship के फॉर्म को करेक्ट कर लीजिए और उसकी हार्ड कॉपी जो है देखिए यहाँ पर दे रहे हैं, छात्र द्वारा सही आवेदन को जमा करना एवं संस्था द्वारा पुनः अग्रसर करना, यानी 26 अप्रैल 2024 से 7 मई 2024 तक। यदि आप अपने कॉलेज में या स्कूल में जहाँ पर भी आप शिक्षा प्राप्त की है या कर रहे हैं तो वहाँ पर आप जो है 26 अप्रैल 2024 से 7 मई तक यानी कि 3 मई तक तो आप करेक्शन करा सकते हैं और 7 मई से पहले पहले यानी कि आप अपने कॉलेज में या स्कूल में जाकर उसकी हार्ड कॉपी जमा कर देंगे तो वो लोग आपकी scholarship को फॉरवर्ड कर देंगे यानी scholarship फॉर्म को, तो उसके बाद आपकी scholarship जो है वो आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं एन आई सी द्वारा पुनः स्क्रूटनी यानी कि दोबारा उस पर चेक किया जाएगा 8 मई से 16 मई के बीच में।
उसके बाद डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी जो है वो आपका डेटा लॉक करेगी, वो 14 जून 2024 से पहले पहले कर देगी, ठीक है। और उसके बाद आपकी जो है मांग, यानी कि आपकी जो जितनी स्कॉलरशिप है उसके लिए जो डिस्ट्रिक्ट स्कॉलरशिप कमेटी है वो मांग करेगी 18 जून 2024 तक। और बात करेंगे आपके खाते में कब तक पैसे आ सकते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं धनराशि का अंतरण वो जो है 28 जून 2024 तक आ सकता है, यानी कि ठीक है। और पीएफएमएस पे कुछ लोगों की पेंडिंग होते हैं, यानी कि आ, जो है ये, ठीक है। अगर आप जल्दी से जल्दी अपना मतलब करेक्शन करा लीजिए और अपने कॉलेज में जमा कर दीजिए, जिससे आपकी स्कॉलरशिप बहुत ही जल्दी आ जाए। और अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और कमेंट में कमेंट कर दीजिए जो भी अगर आपकी गलती है या कुछ भी आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही है या पीएफएमएस पेंडिंग है कुछ भी, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, जिससे रिलेटेड मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए।